भयंगर तरीके से बालों को लंबा मोटा घना कैसे करें हेलो फ्रेंड्स आज की वीडियो में आप लो एक ऐसी रेमिडी बताने वाली हूं जिसे अगर आप कुछ दिन कर लेते हैं तो आपके बाल बहुत ही तेजी से लंबे होने शुरू हो जाएंगे इसके लिए फ्रेंड् हैं चैवल को आप कर दें उसके बाद कर दो कटोरी इसमें पानी एड़ करना है और पानी आप इसे 20-30 मिन तक ऐसे ही छोड़ें उसके बाद आप का चावल का पानी थोड़ी ही देर में बनकर तयार हो जाएगा चैबल का पानी से हमारे बाल बहुत ही तेज से लुदे उने शुरू हो जाते हैं बस इसको इस्तमाल करने का सही तरीका आना चाहिए तो आज की वीडियो में यही बताऊंगी कि आपको इसको कैसे इस्तमाल करना है कब लगाना है और कैसे लगाना है अगर आप लोग ने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को जावर वाले बैल आइकन को प्लेस कर लें ताकि आपको मेरे वीडियो सबसे पहले मिले उसके बाद फ्रेंड्स आपको इसको हाथ से चला लेना है आप देखेंगे कि जो आपका चावल है वो बिलकुल क्लीन हो गए है और जो भी हमारे चावल में मौझूद विटामीन प्रो ऐसे ही छोड़ दें उसके बाद फ्रेंड्स चावल को आपको इस्तमाल कैसे करना है और कैसे इसका यूज करना है और किस तरीके से करना है मैं आपको आगे यही बताओंगे उससे पहले फ्रेंड्स आपको जो हमारा चावल का पानी है वो आपको किसी साफ बतन में छनी की ह अपने हैर वाश करने से लगवग 20 मिनट पहले अपने रूट्स पर लगाना है अपने बालों की जड़ों पर लगाना है और मसाज करनी है आप इसे अपने बालों की लेंद पर भी लगा सकते हैं अपने हैंड की हेल्प से या फिर आप स्प्रे बॉटल से भी अपने पूरे पर इसको लगा सकते हैं और 20 मिनिट लगे रहने के बाद आप जो भी शैंपर यूज करते हैं उससे अपने वालों को वाश कर लीजिए उसके बाद आप देखें कि कि आपके बालों में एक अलगी तरह की शाइन आ जाएगी आपके बाल चमकदार होने स्टार्ट हो जाएंग फ्रेंड्स उमीद करते हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसे ही धेर सारी वीडियो मिलती रहें